नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हमारे भारतीय संविधान के सभी मौलिक कर्तव्य। दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के साथ साथ कुछ मौलिक कर्तव्य भी दिए गए हैं। इंसान सिर्फ अधिकारों की बात करता है और कर्तव्यों को भूल जाता है। इंसान की फितरत होती है कि वह सिर्फ अपने अधिकारों पर ही डटा रहता है, जब उसके कर्तव्यों की बारी आती है तो वह पीछे हटने की कोशिश करता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए भारतीय संविधान ने हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्यों को रखा है। इसीलिए संविधान में भाग चार ए, याद रखिए भाग चार ए और इक्यावन ए आर्टिकल में इनका जिक्र किया गया है। अधिकारों के साथ कर्तव्य स्वयं जुड़ जाती हैं। अधिकार तभी आप फ़ायदा उठा सकते हैं जब आप कर्तव्यों का पालन करें, क्योंकि अधिकार के बिना कर्तव्य और कर्तव्यों के बिना अधिकारों का कोई अस्तित्व नहीं रह जाता। ये हम आगे आपको बताएंगे कि कैसे। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य रूस के संविधान से लिए गए हैं। याद रखिए, मौलिक कर्तव्य किस संविधान से लिए गए हैं? रूस के संविधान से। और किस भाग में है? भाग चार ए में और आर्टिकल इक्यावन ए में इनका जिक्र है। याद रखिए, प्रारंभ में जब संविधान बनकर तैयार हुआ तब उसमें मौलिक कर्तव्य शामिल नहीं थे। इन कर्तव्यों को संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा सरदार स्वर्ण सिंह समिति के कहने पर जोड़ा गया था। याद रखिए, जब भारतीय संविधान शुरू में बना था तब इसमें मौलिक कर्तव्य नहीं थे। इन्हें शामिल किया गया 1976 में जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था उसके द्वारा। और किसकी सिफारिश से इसे शामिल किया गया? सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर इसे जोड़ा गया। जब मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया तब इनकी संख्या 10 थी। आरंभ में जब ये मूल कर्तव्य संविधान में जोड़े गए तब इनकी संख्या कितनी थी? 10। ग्यारहवां मूल कर्तव्य जो है वो छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में जोड़ा गया। याद रखिए, छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवां कर्तव्य जोड़ा गया है जो 2002 में हुआ था। अब पढ़ते हैं हमारे मौलिक कर्तव्य कौन-कौन से हैं। कितने हैं हमारे मौलिक कर्तव्य? 11। पहला, भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य है कि, क्या कर्तव्य है? अब पढ़ते हैं पहला कर्तव्य हमारा क्या है। संविधान का पालन करें और उनके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें।
क्या करना हमें? हमें अपने संविधान का पालन करना है, आदर्शों, संस्थाओं और राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करना है। हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई कौन कौन से मौलिक कर्तव्य हमारे। तो याद रखिए यहाँ पे जो राष्ट्रगान है, राष्ट्रध्वज है, इसको याद रख लीजिए। कैसे याद रखेंगे? ए बी सी डी याद कर लीजिएगा के तक, A B C D E F G H I J K L M N O P, पूरा नहीं, सिर्फ के फॉर काइट तक। इसमें ए, ए से क्या होता है? एंथम। एंथम का मतलब नेशनल एंथम। तो राष्ट्रगान सबसे पहला हमारा कर्तव्य है, राष्ट्रगान, राष्ट्रध्वज, इन सब का क्या करना है? आदर करना। चलिए दूसरा कर्तव्य, हमारा दूसरा कर्तव्य है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलनों को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें और उनका पालन करें। अपने देश की स्वतंत्रता के लिए उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखना ये भी हमारा कर्तव्य है। तो इसे कैसे याद रखेंगे? देखिए राष्ट्रीय आंदोलन, अब राष्ट्रीय आंदोलन से कौन संबंधित थे? कौन थे बताइए? बी। पहले ए से याद किया, अब बी से याद करते हैं। बी से भगत सिंह, और भगत सिंह राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित थे, तो हम यहाँ पर पॉइंट पकड़ लेते हैं राष्ट्रीय आंदोलन। तो दूसरा हमारा हो जाएगा बी से भगत सिंह, और याद हो जाएगा कि स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलनों को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखें और उनका पालन करें, ये हमारा दूसरा कर्तव्य है। तीसरा आता है भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें। ये मतलब इसमें हमारी संप्रभुता की बात आ जाती है। तो ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी तीसरा है, और सी से हम सी से तो नहीं करेंगे, लेकिन सी से ही जैसे सी से स की आवाज़ आती है वैसे ही एस से आएगी, तो हम सी को एस में बदलकर सोवर्निटी याद कर लेंगे। क्या होगा? सोवर्निटी, जिसका अर्थ होता है संप्रभुता। जैसे इसमें बताया कि भारत की प्रभुता, एकता, अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, तो ये पॉइंट हो गया तीसरा याद करने का। अगला है चौथा, देश की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। हमें अपने देश की रक्षा करनी है और जब भी हमें बुलाया जाए तो राष्ट्र की सेवा करने के लिए तैयार रहना है। ए के बाद क्या आ जाएगा? सी, ए बी सी और अब डी। डी से डिफेंस होता है, डिफेंस में आ जाएगा देश की रक्षा। तो कितना आसान होता है इसे याद करना। पांचवा है भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें, जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो। ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हैं। अब इसमें क्या आएगा? डी के बाद क्या आता है? ई। ई, ई का मतलब इक्वालिटी, इक्वालिटी मतलब समानता। इसमें समान भ्रातृत्व की भावना, समरसता की भावना की बात की गई है। तो ये पॉइंट भी आप पकड़ लीजिए। पांचवें में क्या आएगा? समानता, समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हों। अगला है छठा, हमारी भारतीय संस्कृति की गौरव परंपरा को महत्व समझे। हमारी जो भारतीय संस्कृति है उसकी गौरवशाली परंपरा का हमें महत्व समझना है और उसका परिरक्षण करना है। अब इसमें क्या आएगा? एफ। एफ से मतलब फादर। और संस्कृति क्या होती है? सामाजिक संस्कृति जो हमारे दादा परदादा मतलब पिता पारंपरिक रूप से हमें मिलती है और हमें उसका क्या रखना है? परिरक्षण करना है और उसके महत्व को समझना है। अगला है प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, रक्षा करें। हमें क्या करना है? अपने प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करनी है और उसमें क्या क्या है? झील है, वन है, नदी है, वन्य जीव है और उसका संवर्धन करें और प्राणी मात्र के प्रति हमें दया भाव रखना है। अब फादर के बाद क्या आएगा? एफ के बाद जी, जी से ग्रीन। ग्रीन मतलब चारों तरफ हरा हरा, हरा हरा क्या होता है? हमारा प्राकृतिक पर्यावरण। तो ये सातवां पॉइंट भी हम पकड़ सकते हैं। आठवां है वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञान अर्जन तथा सुधार की भावना का विकास करें। अब इसमें मानववाद आ गया और जी के बाद क्या आ गया? एच, एच फॉर ह्यूमैनिज्म। तो हम मानव को ह्यूमैनिज्म से पकड़ लेते हैं, मानववाद को। ये हमारा पॉइंट आठवां भी याद हो जाएगा। नौवां पॉइंट है सामाजिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। अब आ गया सामाजिक संपत्ति और एच के बाद आता है आई। आई से इनकम, इनकम से मतलब संपत्ति। तो सामाजिक संपत्ति की सुरक्षा रखना और हिंसा से दूर रहना, ये किसमें आएगा? नौवें पॉइंट में। आई के बाद आता है जे। चलिए कैसे संबंधित होगा इससे ये देखते हैं। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। अब इसमें क्या है? सामूहिक। सामूहिक का मतलब होता है जॉइंट। वैसे तो ग्रुप के उससे होगा, लेकिन इसमें जे फॉर जॉइंट, तो हमें पकड़ना है जॉइंट मतलब सामूहिक, व्यक्तिगत और सामूहिक। ये हो जाएगा हमारा पॉइंट, हम पकड़ लेंगे और दसवां पॉइंट जो है वो हमें याद आ जाएगा। अगला है यदि माता पिता या संरक्षक है छः वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले अपने यथास्थिति बालक या प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा का अवसर प्रदान करें। अब इसमें क्या आएगा? के से क ख ग घ ड, के से क ख ग घ ड मतलब बच्चों को पढ़ाने की बात इसमें की जाएगी कि चौदह वर्ष, छः से चौदह वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनको पढ़ाना है। ये ग्यारहवां कर्तव्य है।
कहते हैं कि यदि आप हम पूछा लिया जाता है, यदि आप मौलिक कर्तव्यों का पालन नहीं करेंगे तो क्या आपको दंडित किया जा सकता है? तो आप कहेंगे नहीं, मौलिक कर्तव्यों का पालन नहीं करेंगे तो आपको दंडित नहीं किया जाएगा। परंतु कुछ स्थितियाँ ऐसी होती हैं, कुछ कर्तव्य ऐसे हैं जिनका पालन न करने पर दंडित भी किया जा सकता है। जैसे कि अपने राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रगान का सम्मान न करे तो सजा दी जा सकती है। सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाएं तो भी सजा दी जा सकती है, जैसे योगी जी ने उत्तर प्रदेश में आंदोलन के नाम पर की गई सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वाले आंदोलनकारियों से ही उस नुकसान का भरपाई की थी या जेल भेज दिया। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे क्या कर्तव्यों के बिना अधिकारों का अस्तित्व हो सकता है, इसकी व्याख्या करेंगे। चलिए, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।